तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी पश्ची बंगाल के जलपाई गुडी में आचनावी राली को संबोधित करने वाले हैं। उनके जो सपने हैं उनको केवाल भाजपाही पूरा कर सकती है। तो यह तीन तस्वीर हैं आपके सामने। तो यह तीन तस्वीर हैं आपके सामने। तीन राज्जियों में आज प्रधान मंत्री पहुँच Haggadah होगा तो तीन राज्य प्रचार दुआधार लगातार ही देखने को मिल रहा है सौमित हमारे साथ जुड़े हुए हैं जादा ज्वानकारी के साथ वह में पश्यमंगाल की तमाम तस्वीरों से रूबुरू करवाएंगे सौमित आज प्रधानमंत्वी नरेंद्र मोदी बंग पहुंचेंगे जल्पाई गुड़ी पहुंचकर उनका एक बड़ा कालिक्रम होना है और अगर हम पिछले तीन दिन की बात करें तो एक बार फिर पश्यमंगाल पहुंचकर यहां की जंता को साधने की कोशिश होगी सौमित जी जारी सी बात है आज जब प्रधानमंत्वी यहां पर पहुंचेंगे तो उनके साथ उनके पास पे कई और इश्यमंगे और उस सबसे हम होगी के जो बताया जा रहा है राजित के जानकार अपकीजिए और जैसे मैं पहले भी बता रहा था कि 24 गंटा हो चुका है किसी की भी गिरफतारी नहीं हुई जबकि वीडियो फूटेज भी है किस तरह से नाइए की टीम के सामने वो लोग लाठी लेकर बांस लेकर वो लोग खड़े थे और कैसे उनके गाडियों पर पत्थरमाजी की कई लेकिन अभी तक किसी की गिरफतारी नहीं हुई जैसे घटना घटी थी पांच जैनवरी को संदेश खाली में जब सेख्षा जाहान के घर पे एडी रेट करने गए थे वहाँ पर भी सानीर लोग जो बताया जारा रहा कि रमूर समर्थक उनको उन्होंने एडी के उपर हमला किया और इस घटना की जब पिजार से सीवियाई शुरू की उस पर कई लोगों की गिरफतारी हो चुकी है अकल के घटना के बाद जब आज प्रधान मंत्री जिस वक्त प्रधान मंत्री पश्रिम मंगाल के जलपाई गुरी में सभा करेंगे उसी समय त्रमल कॉंग्रे बीजेपी का कहना है कि बीजेपी का संगठन कितना स्ट्रॉंग है यहाँ पर वो 2019 के चुनाव के नतिजे ही खुल कर बताया है फिर 2021 में भी तीन विधान सभास बिधायक से 77 तक बीजेपी अपने डम पर पहुची है और उसी को काम पर लगाने के लिए प्रधान मंत्री का यह दूसरा दौरा है और इस दौरे के दौरान आज की जनसभा के दौरान की किन बातों का जिक्र करते हैं इसमें हमाई नजर आएगी